अगर आप भी मेरी तरह रेस्लिंग के फैन है तो आप ये वीडियो पुर्री देखना आपने कभी रेस्लिंग देखी है तो आप लोगों को पता होगा कि रेसलमेनिया डव्यू डव्यू ए का सबसे बड़ा इवेंट होता है और लोग इसके लिए सच्वे पागल है इस साल का इवेंट पाच और ची अप्रेल को शेडियूल हुआ है और जहाँ टी एके के ओनलाइन मीडिया की माने तो ये डव्यू डव्यू ए का सबसे बड़ा रेसलमेनिया इवेंट होने वाला है पर क्यों? इस बार रेसलमेनिया की इतनी कंट्रोवसी क्यों हो रही है? तो आज यही एक्स्प्लेम करते हैं आप लोग देख रहे हैं The Explainer आप लोगों को हमारा नमस्ते वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले इस साल का मैच ट्राइबल चीफ रोमन रेंज वर्सिस अमेरिकन नाइट मेर कोडी रोड्स का में इवेंट होगा और ये रेसलमेनिया के डे टू पर शेडियूल क्या गया है में इवेंट से पहले थोड़ा दोनों के बैग्राउंड को एक्स्प्लेन करते है रोमन रेंज ने सेट रॉलिंज और जॉन मौक्सली यानी डीन अम्डोस के साथ दिशील्ड के रूप में डब्ली डब्ली इए में स्टार्ट क्या था रोमन रेंज का स्टॉट एक नमबर था इन सभी ने मिलकर अल्मोस्ट सारे डब्ली डब्ली इ सूपरस्टार्स को खूब मारा था ओडियन्स को शील्ड के सारे मेंबर्स बहुत पसंद थी पर बाद वे शील्ड के सारे मेंबर्स अलग हो गये इससे Roman Reigns के character पर कोई फरक नहीं पढ़ा और Roman Reigns ने एक कदम आगे जाकर WWE title matches में अपना contribution डिया Roman Reigns जिस भी title पर match खेलते, वो उससे जीत लेते दी Roman Reigns ने सभी wrestlers को खूब मारा और Roman Reigns को ring में हराना सच में बहुत टफ है ये सब बात को पता चल गाया है अभी Roman Reigns almost 1300 days से WWE undisputed champion बनने हुए है इससे आप 3 साल से ज्यादा का time मान सकते है ये अपने आप में ही एक world record बनता जा रहा है इतने सालों में Roman Reigns ने बहुत बार अपना title हर WWE star से बचा कर राखा है और अभी तक का अननहे होई भी हरा नहीं पाया है Roman Reigns ने सब wrestlers को day-day कर मारा है और title अपने पास राखा है time के साथ है Roman Reigns ने Paul Heyman और अपने cousins The Usos और Solo Sika के साथ मिलकर The Bloodline Group बना लिया जिससे Roman Reigns की popularity और increase काली है साथ ही उन्होंने अपने आपको tribal chief की position दे दी जो की group का leader होता है दूसरी तरफ है Cody Rhodes उनकी family भी एक wrestling family है Cody Rhodes ने अपना career का पहला match Randy Orton से क्या था और Cody Rhodes को Randy Orton ने बहुत मारा था Randy ने पुर्रे match Cody को दिद कर मारा और ये था Cody Rhodes का पहला match Cody Rhodes ने इसके बाद और बहुत से match खेले जिसमें वो कभी कभी जीत जाते थी पर ज्यादा match में Cody को wrestlers बहुत मारते थी इसके कुछ time के बाद Cody Rhodes को WWE वालो एक नए theme Star Dust के character main introduce क्या था ताकि audience को कुछ नया देखने को माइल और Cody को उनने के भाई Gold Dust के साथ matches main देखा जाता था पर Star Dust का character Cody को खुद भी पसंद नहीं था यह character सबसे और ज्यादा मार खाता था अगर किसी को कोई match जीतना है तो Star Dust को मार लो और match जीत लो फिर भी Cody ने इस character को आचे से निभाया और last में थोड़े time के बाद लोगों को भी यह character ज्यादा कोई पसंद नहीं था लोग अब और यह character देखना नहीं चाहते है कमपनी को पता चल गया था और थोड़े time के बाद कोडी को कमपनी से हटा दिया गाया जिससे कोडी को बहुत बुरा लगा था Roman Reigns WWE main काफी dominating चल रहे थी Roman ने बहुत सारे WWE superstars के साथ कमाल के matches दिये वही दुसरी तरफ कोडी ने टोनी खान के साथ मिलकर AEW को स्टॉट किया जो कि WWE को सीधा competition के लिए था AEW में कोडी को स्टार्टिंग से ही बहुत strong दिखाया गया था कोडी को जैसे role WWE में चाहिए था वैसा ही role उन्हें मिल चुपका था AEW में कोडी ने एक से एक कमाल के matches दिया कोडी ने AEW ने अपना आचा fanbase बना लिया जिससे AEW और कोडी दोनों की popularity बैन गई थी हर AEW के paper event में कोडी रोट्स का match अल्मोस्ट होता ही था और AEW ने WWE को सही लुब बहुत tight competition दिया था जो WWE को भी नहीं लगा था पर अब कोडी रोट्स का time आगया था ये सबको पता चल गाया था तो WWE में कोडी रोट्स की entry एक बार फिर से होती है WrestleMania 38 main against Seth Rollins as a surprise opponent और इस match में कोडी ने बहुत कमाल की performance D. और Seth Rollins से match जीत लिया यह तो कोडी रोट्स की starting थी अब WWE थी कोडी ने फिर WWE Royal Rumble जीता और सीधा Roman Reigns को challenge दिमारा जो कही ना कही सबको lag रहा था और आईज ये match WrestleMania 39 के लिए बुख हो गया WrestleMania 39 main कोडी ने Roman Reigns को बहुत टक कर दी दोनों ने एक दूसरे को जम कर मारा Match main खूबलात मुखे चले Match अपने end तक आ गया था और देखने से लग रहा था कि Roman Reigns इस तरह match जीत नहीं सकते है तो Roman Reigns की help के लिए Bloodline के members आ जाते है कोडी ने Roman Reigns से match जीत ही लिया था बर Bloodline ने Roman का साथ डिया और cheating से Roman की help करी और Roman Reigns ने last main match जीत लिया यहाँ पर Bloodline ने अपना role आचे से निभाया और Roman Reigns चैंपियन बनने रहे यह कोडी की WWE main starting थी इसके बाद कोडी ने और wrestlers के साथ बहुत अच्छे-अच्छे matches दिये कोडी ने सारे matches जीत भी लिये और बाद में कोडी को company का baby face बना दिया गया जो सारे matches एक number देता है और कोई भी उससे पहले की तरह फाल्तू में मार नहीं सकता है कोडी ने एक बार फिर से back-to-back Royal Rumble जीत कर सबको surprise कर दिया इस बार सभी को कही ना कही CM Punk vs Roman Reigns का match नजर आ रहा था पर कोडी ने last moment main CM Punk को ring से eliminate कर दिया और फिर से Roman Reigns को WrestleMania main title के लिए challenge कर दिया जो काफी बड़ी बात है कि उनकी last year भी यही match WrestleMania main book था पर यहां कुछ और ही storyline बनती है यहां अब एक डम से Dwayne Johnson also known as The Rock की entry होती है रोक के आती ही किसी ने शायद ही सूचा था कि अब WrestleMania में क्या होगा बात यह है कि रोक, Roman Reigns के कजिन भी है और वो रोमन से title match के लिए WrestleMania ने match की demand कर रहे थी जो सब के लिए बहुत interesting और shocking भी था अब देखने पर लग रहा था कि मैं event Roman vs Rock होगा यह बात Cody Rhodes को भी दिख रही थी और Cody ने बिना किसी problem के अपना title shot The Rock को दिभी दिया और WrestleMania से अपना नाम वापिस ले लिया पर कुछ दिनों के बाद company को पता चलता है कि पब्लिक Roman vs Rock का match देखना नहीं चाहती है लोगों को फिर से Roman vs Cody का match चाहिए और यह बात Rock को भी पता चल जाती है और Rock बेना टाइम लिये Cody को title shot वापिस देते है और Rock खोद ही Roman vs Cody का match अनाउंस करते है पर यह करने से पहले Rock ने Cody को एक थपर दे मारा और अब Rock ने heel face ले लिया था लोगों को WrestleMania के event में और ज्यादा interest आगया था बात में दे Rock ने Bloodline ग्रूप को join भी का लिया और Roman को अपना tribal chief बना लिया Cody Rhodes Rock से बहुत नाराज थे और वो Rock को सीधा fight के लिए challenge दे रहे थे पर Rock ने इस पर एक नया challenge डिया और challenge ये था कि अब WrestleMania main day 1 में एक tag team match होगा जिसमें Cody Rhodes अपने साथ कोई भी एक partner को लेकर आये और Bloodline से Roman Rans और खुद रॉक को फेस करे अगर ये match Cody ने जीत लिया तो day 2 main Roman vs Cody के match main Bloodline का कोई member interfere नहीं करेगा पर अगर Roman और Rock ने match जीत लिया तो day 2 main Bloodline की पुरी team match main कुछ भी कर सकती है Cody में इस match के लिए अपना partner से ट रोलिंस को बना लिया और Rock को एक थपड़ मार कर match accept कर लिया जिससे ये पूरी WrestleMania की popularity और भी बढ़ गई और अब Log बस वेट कर रहे है और ये match last में कौन जीतेगा देखने की बात है Log Rock को भी heel के रूप में भी बहुत दिनों के बाद देख रहे है और यही सबसे interesting बात है बाकी हम भी वेट करते हैं WrestleMania का और यही थी आज की वीडियो I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और आप भी comment section वे बताए की कौन ये match जीत सकता है जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर ले आपका बहुत बहुत थैंक यू मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में आप लॉग देख रहे है दी एक्स्प्लेनर झाल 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 करते हैं कर रहे हैं उन्हेर कर आप कर दो झाल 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 झाल